नमस्ते माई डियर फ्रेंड्स नमस्ते मेरे दोस्तों आज प्रदान मंत्री श्री नरेंदर मोदी ने उत्र प्रदेश में भगवान श्री राम की पवित्र भूमी अयोध्धा में अंतर राष्ट्रिय है हवाई अड्डे का इन्योगुरेशन किया है उसमें उन्होंने जो भाषन दिया है उस भाषन के कुछ अंस सुनिये आयोध्या जी के सभी लोगों को मेरा प्रणाम आज पूरी दुनिया उत्सुक्ता के साथ 22 जनवरी के अईतिहासिक छन का इंतजार कर रही है ऐसे में अयोध्या वासियों में ये उत्सा ये उमंग बहुत स्वाभाविक है भारत की मिट्टी के कांकां और भारत के जन जन का मैं पुजारी हूं और मैं भी आपकी तरह उत्तनाही उत्सुक हूं हम सभी का ये उत्सा ये उमंग थोड़ी देर पहले अयोध्या की सडकों पर भी पूरी तरह नजर आ रहा था ऐसा लगता था कि पूरी अज़्या नगरी ही सडक पर उतर आई हो इस प्यार इस आशिरवात के लिए मैं आप सभी का रजय से आभार व्यक्त करता हूं करते कि मेरे साथ बोलिए कि शियावर राम चंदर की ॉत्तर का थे स्की गवर्णर आनन्दिवेंद प्पटेल यहां के योगी आधित्यनाट जी मंद्री मंडल में मेरे सहयोगी जोतिराधित्य जी अस्वीदी वैश्णव जी बिके सी जी उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी सी एम केशो प्रसाद मौर्य जी ब्रिजे स्पाठक जी यूपी सरकार के अन्य मंत्रिगान सभी सांसद और विदाईगान और विशाल संख्या में आए मेरे परिवार जनों देश के इतिहास में 30 दिसम्बर की ये तारीक बहुत ही आइतिहासिक रही है आजके ही दिन 1943 में नेताजी सुभाच चंद्र बोज ने अंडमान में जंडा फैरा कर भारत की आजाजी का जय गोश्ट किया था आजाजी के अंदोलन से जुड़े ऐसे पावन दिवस पर आज हम आजाजी के अमरित काल के संकल्प को आगे बढ़ा रहे हैं आज विक्षिद भारत के निर्मान को गती देने के अभियान तो अयोध्यान नगरी से नई उर्जा मिल रही है आज यहाँ 15,000 करोड पे से अधिक्ये विकास कारियों का सिलान्याद और लोकारपन हुआ है इंफ्रास्ट्रेक्टर से जुड़े ये काम आधुनिक अयोध्या को देश के नक्से पर फिर से गवरव के सास्थापित करेंगे कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के बीच ये कारिया अयोध्यावास्यों के अथक परिश्रम का परणाम है मैं सभी अध्यावास्यों को इन परियोजनाओं के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूं मेरे परिवार जनों दुनिया में कोई भी देश हो अगर उसे विकास की नई उचाई पर पहुंच रहा है तो उसे अपनी विरासत को समालना ही होगा हमारी विरासत हमें प्रेरा देती है हमें सही मार्ग दिखाती है इसलिए आज का भारत पुरातन और नूतन दोनों को आत्बसाथ करते हुए आगे बढ़ रहा है एक समय था जब यहीं आयोध्या में राम लला टेंट में विराजमान थे आज पक्का घर सिर्फ राम लला कोई नहीं बलकि पक्का घर देश के चार करोड गरीबों को भी मिला है आज भारत अपने तिर्फों को भी समार रहा है तो वहीं डिजिटल टेक्लोलोजी की दुनिया में भी हमारा देश ठाया हुआ है आज भारत काशी विश्वनात धाम के पुनन निर्मार के साथ ही देश में तीस हजार से जादा पंचय भवन भी बनवा रहा है आज देश में सिप्केदार धाम का पनुर्दारी नहीं हुआ है बलकि 315 से जादा नए मेडिकल कॉलेग भी बढ़े है आज देश में महाकाल महालोग का निर्मारी नहीं हुआ है बलकि हर गर जल पहुंचाने के लिए पानी की दो लाग से जादा तंकिया भी बनवाई है हम चान, सूरट और समुद्र की गहराईयों के भी नाप रहें तो अपनी पवरानित मुर्तियों को भी रिकॉर्ड संख्या में भारत वापिस ला रहे हैं आज के भारत का मिजाज यहां अयोध्या में पस्ट दिखता है आज यहां प्रगति का उत्सव है तो कुछ दिन बाद यहां परंपरा का उत्सव भी होगा आज यहां विकास की भव्यता दिख रही है तो कुछ दिनों बाद यहां विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है यही तो भारत है विकास और विरासत की यही साजा ताकत भारत को 21 सदी में सबसे आगे ले जाएगी मेरे परिवार जरो प्राचिन कान में अयोध्या नगरी कैसी थी इसका वर्णन खोद महर्ची वालमी की जिने विस्तार से किया है उन्होंने लिखा है कोसलो नाम मुदितह स्फितो जन पदो महान निविष्ट सर्यूतिवे प्रभूत धन धान्यवान अर्थात वालमी जिवताते हैं कि महान अलद्यापुरी धन धान्य से परिपूर्ण थी सम्रुद्धी के सिखर पर थी और आनन से भरी हुई थी यानि अयोध्या में विज्ञान और बैराग्यतो थाई उसका वैभव भी शिखर पर था अयोध्यान नगरी की उसी पुरातन पहचान को हमें आधुनिक तांग से जोड़कर वापिस ला रहा है साथ क्यों आने वाले समय में अयोध्यान नगरी अवद छेत्र ही नहीं बलकि पूरे यूपी के विकास को ये हमारी अयोध्या दिशा देने वाली है अयोध्या में स्री राम का भव्य मंदिर बनने के बार यहां आने वाले लोगों की संख्या में बहुत बड़ी वृद्धी होगी इसे ध्यान में रखते हुए हमारी सरकार अयोध्या में हजारों करोड रुप्यों के विकास कारिय करा रही है अयोध्या को स्मार्ट बना रही है आज अयोध्या में सडकों का चौड़ी करन हो रहा है नए फुटपात बन रहे हैं आज अयोध्या में नए फायोवर बन रहे हैं नए पूल बन रहे हैं अयोध्या को आसपास के जीलों से जोडने के लिए भी यातायात के साधनों को सुधारा जा रहा है साथियों, आज मुझे अयोध्या धाम एरपोर्ट और अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन का लोकारपन करने का सवभागे मिला है मुझे खुसी है कि अयोध्या एरपोर्ट का नाम महर्ची वालमिकी के नाम पर रखा गया है महर्ची वालमिकी ने हमें रामायन के माध्यम से प्रभू स्री राम के कृतित्व से परिचित करवाया महर्ची वालमिकी लिए प्रभू स्री राम ने कहा था तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा विश्व बदर जिमी तुमरे हाथा अर्थाथ ये मुनिनाथ आप त्रिकाल दर्शी है संपुन अभिश्व आपके लिए हथेली पर रखे हुए बेर के समान है ऐसे त्रिकाल दर्शी महर्ची वालमिकी जी के नाम पर अयोध्या धाम एरपोर्ट का नाम इस एरपोर्ट में आने वाले हर्यात्री को धन्य करेगा महर्ची वालमिकी द्वारा रकीत रामायन वो ज्यान मार्ग है जो हमें प्रभूश्री राम से जोडती है आदुनिक भारत में महर्ची वालमिकी इंट्रनेशनल एरपोर्ट आयो द्यादाम हमें दिव्य भग्य नव्य राम मंदिर से जोड़ेगा जो यह नया एरपोर्ट बना है उसकी छमता हर साल दस लाक आत्रियों को दस लाक आत्रियों को सेवा करने की छमता है जब इस एरपोर्ट के दूसरे तरव का काम भी पुरा हो जाएगा तो महरत्य वालमी की इंटरनिसला एरपोर्ट पर हर साल साथ लाक आत्रियों को सेवा करने की छमता है स्टेशन का पूरा विकाग होने के बाद अयोध्या धाम रेल्वे स्टेशन पर हर रोज साथ हजार लोग आ जा सकेंगे साथ यों एरपोर्ट रेल्वे स्टेशनों के हलावा आज यहां अने पथों का मार्गों का भी लोकारपन हुआ है रामपत, बक्तीपत, धर्मपत और स्री राम जन्म भूमीपत से आवाजाई और सुगम होगी अयोध्या में आज ही कार पार्किंग सलो का लोकारपन किया गया है नए मेडिकल कॉले से हां आरोग्य की सुविदाओं को और विस्तार मिलेगा सर्यू जी की निर्मलता बनी रहे इसके लिए भी डबल इंजिन सरकार पूरी तना समर्पी था है सर्यू जी में गिरने वाले दुसीत पानी को रोकने के लिए भी काम शुरू हुआ है राम की पैड़ी को एक नया स्वरूप दिया गया है सर्यू के किनारे नए नए घाटों का विकास हो रहा है यहां के सभी प्राचिन कुंडों का पुनरुदार भी किया जा रहा है लता मंगिस कर चौक हो या राम कतास्तल ये अयोध्या की पहतान बढ़ा रहे है अयोध्या में बनने जा रही नई टाउन सिप यहां के लोगों का जीवन और आसान बनाएगी विकास के इनकारियों से अयोध्या में रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी बनेंगे इससे यहां के टेक्सी वाले रिक्सा वाले होटल वाले धाबे वाले प्रसाद वाले फूल बेचने वाले पूजा का सामगरी बेचने वाले हमारे छोटे मोटे दुकांदार भाई सभी की आए बड़ेगी मेरे परिवार जनो आज यहां आदुनिक रेलिवे के निर्मार की तरफ एक और बड़ा कदम देश ले उठाया है बंदे भारत और नमो भारत के बाद आज एक और आदुनिक ट्रेन देश को मिली है इस नई ट्रेन सिरीज का नाम अमरिद भारत ट्रेन रखा गया है बंदे भारत नमो भारत और अमरुद भारत ट्रेनों की यह त्री शक्ती भारतियर रेलिवे का काया कल्प करने जा रही है इससे बड़ी खुशी के बाद क्या हो सकती है कि पहली अमरुद भारत ट्रेन अयोद्या से गुजर रही है बिल्ली दरबंगा अमरुद भारत ट्रेन बिल्ली यूपी बिहार के लोगों की यात्रा को आधुनिक बनाएगी इससे बिहार के लोगों के लिए वग्द राम मंदिर में विराजने जा रहे है राम लला के दर्षन को और सुगम बनाएगी ये आधुनिक अमरुद भारत एक्स्परिस्प्रेन विशेज रुपते हमारे गरीब परिवार हमारे स्रमिक साथ्यों को बहुत मदद करेगी स्री राम चरित मानस में गोच्वामी तुल्शिदाजी ने कहा है परहित सरीस दर्म नहीं भाई पर पीड़ा सम नहीं अदमाई अर्थात दूसरों की सेवा करने से बड़ा और कोई धर्मा कोई और कर्तव्य नहीं है आधुनिक अमरुद भारत एक गरीब की सेवा इसी भावना से ही शुरू की गई है जो लोग अपने काम के कारण अक्सर लंबी दूरी का सफर करते हैं जिनकी उतनी आमदी नहीं है वे भी आधुनिक सुविधाओं और आराम दायक सफर के हकदार है गरीब के जीवन की भी गरीबा है इसी दे के साथ इन ट्रेनों को डिजाइन किया गया है आज ही पस्चिम मंगाल और करनाटका के साथ योगों को भी उनके राज्य की पहली अमरिद भारत एक्सप्रेस ट्रेन मिली है मैं इन राज्यों को भी अमरिद भारत ट्रेनों की बधाई दूँगा मेरे परिवार जनों विकास और विरासत को जोड़ने में बंदे भारत एक्सप्रेस बहुत बड़ी भूमिका निभा रही हैं देश की पहली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन काशी के लिए चली थी आज देश के 34 रूट पर बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेने चल रही हैं काशी, वैश्णो देवी के लिए कट्रा, उज्जेइन, पुषकर, सिरुपती, शिर्डी, अम्रिशर, मदुरई, आस्था के ऐसे हर बड़े कैंद्रों को बंदे भारत जोड रही हैं इसी कड़ी में आज अयोध्या को भी बंदे भारत ट्रेन का उपहार मिला है आज अयोध्या धाम जंक्षन आनन्द विहार बंदे भारत शुरू की गई है इसके अलावा आज कट्रा से दिल्ली, अम्रिशर से दिल्ली, कोईम तूर बैंगलूरू, मैंगलूरू मडगाउं, जालना मुंबई इन शैरों के बीज भी बंदे भारत की नई सेवाएं शुरू ही है बंदे भारत में गती भी है, बंदे मारत में आदुनिक्ता भी है और बंदे भारत में आत्मन निर्भर भारत का गर्व भी है बहुती कम समय में बंद्ले भारत से डेड़ करोड से अधिक यातरी सफर कर चुके विशेस्टोर पर यूआ पीडी को ये ट्रेन बहुत पसंद आ रही है साथ्यों हमारे देश में प्राचिन काल से ही तिर्थी यात्राओं का अपना महत्वरा हा है अपना गवरवशाली इतिहात रहा है बद्री विशाल से सेतु बंद रामेश्वरम की यात्रा गंगोत्री से गंगा सागर की यात्रा ज्वारका दिश से जगनाजपुरी की यात्रा ज्वादर्स जोतिलिंग की यात्रा चार धामों की यात्रा कैलास मानसरवर यात्रा कावड यात्रा शक्ति पीठों की यात्रा पंडरपुर यात्रा आज भी भारत के कौने कौने में कोई ने कोई यात्रा निकलती रहती है लोग आस्ता के साथ उनसे जूड़ते रहते हैं। तमील नाडु में भी कई यात्राएं प्षिज्द हैं। शिवस्थलपाद यात्ती रई। मुरुगननकु कावडी यात्ती रई। वैस्शनव तिरुपवदी यात्ती रई। अस्मन्तिरुत्तल यत्री रए केरला में सब्रिमाला यत्रा हो, आंध्र तेलंगना में मेदाराम में समक्का और सरक्का की यत्रा हो, नागोबा यत्रा इन में लाखों की संक्या में स्रद्दालू जूडते हैं यहां बहुत कम लोगों को पता होगा कि केरला में बगवान राम और उनके भाईयों भरत लक्ष्पर और सत्तुग्र के दाम की भी यात्रा होती है यह यात्रा नालंबम यात्रा के नाम से जानी जाती है इसके अलावा देश में कितनी ही परिक्रमाएं भी जानी रही है गोवर्दन परिक्रमा पंच कोशी परिक्रमा चोराशी कोशी परिक्रमा ऐसी यात्राओं और परिक्रमाओं से हर बक्त का इस्वर के प्रती बहुत दर्में भगवान बुद्ध से जुड़े स्वलों गया लुंबिनी कपिलवस्तु सारनाथ कुशिनगर की यात्राएं होती है राजजीर बिहार में बुद्ध अनुयाईयों की परिक्रमा होती है जैन दर्मे में पावागर्ड थमेच सिकरजी पालितना कहिलाज की या और गुरुदाम यात्रा हो अरुनाचल प्रदेश में नौर्दिस से पर्षुराम कुण की विशाल यात्रा हो इनमें साविल होने के लिए सद्धालूपुरी आस्ता के साथ जूढते हैं देश बन में सद्यों से हो रही इन यात्राओं के लिए वैसा ही समुचित इंटज दाम भी किये जाते हैं अब आयोध्या में हो रहे यह निर्मान कारिय यहां आने वाले हर रामवक्त के लिए आयोध्या धाम की आत्रा को भगवान के दर्षन को और आथान बनाएंगे ताक्यों यह एक्तिहातिक छाण बहुत भाग्य से हम सभी के जीवन में आया है हमें देश के लिए नवसंकल्प लेना है खुद को नई उर्जा से भरना है इसके लिए 22 जनवरी को आप सभी अपने घरों में मैं पूरे देश के 140 करोर देश वासियों को अयोध्या की इस पवित्र भूमी से प्रांखना कर रहा हूं अयोध्या की प्रभुराम की नगरी से प्रांखना कर रहा हूं मैं 140 करोर देश वासियों को हाथ जोड़ करके प्रांखना कर रहा हूं कि आप 22 जनवरी को जब अविध्धा में प्रभुराम विराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देशवासियों से एक करवद्ध प्रात्रा और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साथ्षी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या आएं आयोध्या में सबका पूंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर प्रदेश के विशेस करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़कर कि प्रणाम के साथ प्रार्थना है मेरा आग्र है कि 22 जनवरी को एक बार वीदी फुर्वक कारकम हो जाने के बाद 23 तारी के बाद अपनी सुविता के अनुसार वो अयोध्या आए अयोध्या आने का मन 22 तारी को न बनाए प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहें तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार कीजिए और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से व्यवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है कि कृपा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शान है यो द्याका नव्य भव्य दिव्य मन्दिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्द है आप जन्वरी में आए फरवरी में आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मंदिर है और इसलिए बाहिश जन्वरी को यहाँ पहुंचने के लिए भीड़भार करने से आप बचिये ताकि यहाँ जो व्यवस्ता है मंदिर के जो व्यवस्ताफक लोग हैं मंदिर का जो ट्रस्ट हैं हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है इतनी महनद करके किया है पिछले तीन चार साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरफ से कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार बार आगर करता हूँ कि 22 को यहां पहुंचने का प्रयास हम न करें, कुछी लोगों को निमंत्रन गया है, वे लोग आएंगे और 23 के बाद सारे देश वास्यों के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा. दाथियों, आज मेरा एक आगर मेरे अयोध्या के भाई बेहनों थे, आपको देश और दुनिया के अंगिनत अतिज्यों के लिए तैयार होना है, अब देश दुनिया के लोग लगातार हर रोच अयोध्या आते रहेंगे. लाखों की ताजाद में लोग आने वाजे हैं, अपनी अपनी सुविदा से आएंगे, कोई एक साल में आएगा, दो साल में आएगा, दस साल में आएगा, लेकिन लाखों लोग आएंगे. और ये सिल्सिला, अब अनन्तकाल तक चलेगा, अनन्तकाल तक चलेगा. इसलिए, अयोध्या वासियों को, आपको भी एक संकल्प लेना है, और ये संकल्प है, अयोध्या नगर को, भारत का सबसे स्वच्छ शहर बनाने का, ये स्वच्छ अयोध्या, ये अयोध्या वासियों की जिम्मेदारी है, और इसके लिए, हमें मिलकर हर कदम उठाना है, मैं आज, देश के सभी तिर्टक शेत्रों, और मंदिरों से अपना आग्रद हो रहाऊंगा, देश भर के लोगा से मेरी प्रातना है, वद्यर राम मंदिर के दिन्वार के निमित्त, एक सब्ता पहले, 14 जन्वरी मकर संक्रांति के दिन से, पूरे देश के छोटे मोटे सब, तीर्टस्तलों पर सुच्छता का एक बहुत बड़ा भ्यान चलाया जाना चाहिए, हर मंदिर हिंदुस्तान के हर कोने में हमें उसकी सफाई का भ्यान मकर संक्रांति 14 जन्वरी से 22 जन्वरी तर हमें चलाना चाहिए, प्रबो राम पुरे देश के है, और प्रबो राम ती जवा रहे हैं, तो हमारा एक भी मंदिर, हमारा एक भी तिर्थ खेत्र, उसक्या और उसके परिशर के इलाके का अस्वच्छ नहीं होना चाहिए, गंदगी नहीं हो चाल जाए, साथ क्यों, अब से कुछ देर पहले, मुझे एयोज्यान नंगिरी में ही, एक और सवभा के प्राप्त हुआ है, आज मुझे खुसी है यह बताते हुए, कि उजवला गैस कनेक्शन की, दस करोड़ भी लाबार्थी बहन के घर, मुझे जांकर के चाई पिने का मोका विला, जब एक मई, दोजार सोला को हमने, यूपी के बलिया से, उजवला योजना शुरू की थी, तो कोई कलपना भी नहीं कर सकता था, ये योजना सफलता की इस उन्चाई पर पहुँचे गी, इस योजना ने करोड़ों परिवारों का, करोड़ों माता और बहनों का जीवन, हमेशा के लिए बदल दिया है, उन्हें लकड़ी के दुएं से मुक्ति दिलाई हैं, साथियों, हमारे देश में, गैस कनेक्शन देने का काम, साथ, सत्तर साल पहले शुरू किया गया था, साथ, एन्हें, छे साथ दसक पहले, लेकिन 2014 तक, हालत ये थी, कि 50-55 साथ में सिरफ, 14 करोड़ गैस कनेक्शन ही दिये जा चुके थे, याने, पाँच दसक में 14 करोड़, जबकि हमारी सरकार ने, एक दसक में, 18 करोड़ नए गैस कनेक्शन दिये हैं, और इस 18 करोड़ में, 10 करोड़ गैस कनेक्शन, मुक्त में दिये गए हैं, उजवला योजना के तहट दिये गए हैं, जब गरीब की सेवा की भावना हो, जब नियत नेक हो, तो इसी तरह से काम होता है, इसी तरह के नतीजे मिलते हैं, आज कल कुछ लोग मुझसे पूछते हैं, कि मोदी की गारंटी में इतनी ताकट क्यों है, मोदी की गारंटी में इतनी ताकट इसलिए है, क्योंकि मोदी जो कहता है, वो करके लेके लिए जीवन खपा देता है, मोधी की गारंटी पराज देश को इसलिए भरोता है क्योंकि मोधी जो गारंटी देता है उसे पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देता है ये अयोध्या नगरी भी तो इसकी साक्षी है और मैं आज अयोध्या के लोगों को फिर से विस्वाद दूँगा कि इस प्रवित्र धाम के विकास में हम कोई कोर कसर बाकी नहीं चोड़ेंगे स्वी राम हम सभी पराशिरवाद रखे इसी कामरा के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूं प्रभु स्री राम के चरुड़ों में प्रडाम करता हूं और आप सब को विकास कारियों की बहदाई देता हूं मेरे साथ बोलिए सिया उपरामच्णर की सियावर उपरामचंदर की भारत माता की भारत मपा की भारत माता की लौत बार बनेवार